हालो स्टुडेंट में शिवानी सूलन आपका वेल्डम करते हूँ आपके अपने यूटुब चानल एक नया गोल्डन रूल सीखेंगे जैसे की गोल्डन रूल के सिरीज हैं मैंने आप बच्छों को बताया था कि अब ये रेगुलर आपको क्लासस मिलती रहेंगे गोल्डन ट्रूल आपको हर तरह से एक्जाम में आप चाहिएhmen वハハpose अके बीद्लेmia को करेगा क्योंकि इन सब अब एक्जाम के अंदर आता है कोशन एरड डिटेक्शन का जिसको स्पॉट दार भोलते हैं सेंटेंस इंप्रूब्मेंट और फिलर प्रोस्टेश यह हर एक्जाम के अंदर आते हैं और यह गोल्डन रूल आपको इस चारू टाइप के कोश्टन को कवर करेगा तीक है आज क के साथ आर भी देखा होगा और हेर के साथ एम भी देखा होगा सेम दियर के साथ भी होता है आवचो ने दियर के साथ वास भी देखा होगा और वर भी हास भी देखा होगा और हाप भी तो हमें बहुत दाउट आता है कि ऐसा कैसे हो सकता है ऐसा कैसे हो सकता है कि वही हेर औ और इस लगा रहे हैं, जो कि हम जानते हैं, कि जो इस होती है, वो सिंगुलर वर्व होती है, और आर लगा रहे हैं, जो कि हम जानते हैं, कि आर हमारी फ्लॉरल वर्व होती है, हम एम लगा रहे हैं, हम जानते हैं, आई के साथ यूज करते हैं, हम कैसे हेर के साथ, सिंगुलर लगा रहे हैं, plural भी लगा रहे हैं म को भी यूज करणे हैं तर ऐसा कैसे हो सकता है स्में, दियर के साथ है दियर के साथ भी हम वसं भी लगा रहे हैं हम work भी जो की plural ग्रहें अब इसका reason क्या है अब उसको समझेगे, आजकी class में देखो point के आता है कि जब भी आपका कोई भी sentence start हो there और here से, तो आपको ध्यान रखना है कि वहाँ पर हम here और there को subject नहीं मानेंगे, क्योंकि subject जो होगा, वो हमेशन यूज होगा किसके बाद, आपके after the work, वोफ के बाद, यानि कि हमें जो वोफ के साथ दिया गया subject है, यानि कि जो भी उसके साथ दिया गया word है, वो decide करेगा आपकी वोफ को, कभी भी here or there आपकी वोफ को decide नहीं करेगा, इतना clear होगे आप सभी को, so care needs to be taken to identify it correctly, तो इस चीज को आपको बहुत ध्यान से देखने की जरुरत है, सही करने की जरुरत है, तो इन points को आप ध्यान रखेंगे, अब देखो आप इसे बहुत simple words में इस तरह से सीखे, जब भी आपको बचो here or there दिया हो, जब भी आपको here or there दिया हो, तो उस case में आपको ध्यान रखना है, वहाँ पर आप दोनों तरह की वो, यानि की singular और plural, दोनों को यूज करते हो, तो यहाँ पर आप बस ध्यान रखेंगे, कि अगर आपको noun, scn दिया है, या फिर, scn दिया है, या फिर, scn दिया है, यही आपकी वोक को decide करें, यह क्या है, scn, ccn, scn का मतलब है बच्चों, singular, countable noun, singular, countable noun, ccn का मतलब है बच्चों, plural, countable noun, plural, countable noun, ccn का मतलब है, plural, countable noun, और sqn का मतलब है, पिंगुलर, uncountable noun, पिंगुलर, uncountable noun, यान कि यह आपके वोक को decide करें, यह आपकी वोक को decide करें, अगर आपको noun, singular, countable मिलता है, तो आप वोक भी singular यूज़ करेंगे, अगर noun, plural, countable मिलता है, तो आप वोक भी plural यूज़ करें, और अगर noun, uncountable मिलता है, तो अब आप इस point को समझ देना, count जो हो सकते हैं, जिनने आप एक, दो, तीन की form में गिन सकते हैं, उनको बोलते हैं हम countable, countable का मतलब होता है ज 7と 12 की फॉर्म में गिन सकते हैं प्रिंखो एक डो तीम की फॉर्म में गिने जा सकते हैं वो होते हैं बच्छों आपके countable आप ध्यान बखेंगे जो countable होते हैं बच्छों यह आपके दोनों फॉर्म में यूज ओते हैं we can count, कितने girls लेख रही है, we can count, कितने बच्चे class को ले रहे हैं, मेरी class को ले रहे हैं, ऐसे से बुलट पे, हम count कर सकते हैं, count कर सकते हैं, अब दिखो यह आप पे ध्यान रखना है, एक point को, कि हम आप किसी भी noun में, अगर किसी भी noun में एस्टोरियस लगाते हैं, तो यह आपकी noun को plural बनाता है, आप किसी भी नाउन में एक्टॉरियस लगाते हैं तो ये आपके नाउन को फ्लूरल बनाता है किसना point clear हो गया और जो भी नाउन बच्छो आपका uncountable होता है जो भी नाउन आपका uncountable होता है तो आप ज्यान रखेंगे ये वो नाउन होते हैं इन्हें uncountable इसलिए बोला जाता है वचो चुँझे ये कभी भी आपके एक दो फीम गी फॉर्म में गिने नहीं जा सकते इसलिए हम इनको uncountable बोलते हैं, यानि कि यह count नहीं हो सकते, इसलिए हम इनको uncountable noun बोलते हैं, और जो चीजे गिनी नहीं जा सकती, उनमें हम कभी भी as-to-rease का use नहीं कर सकते, और as-to-rease का use हम इसमें नहीं कर सकते, इसलिए इनकी कोई भी plural form नहीं बनती, uncountable जो noun होता है आप अच्छे ध्यान नखेंगे यह हमेशा singular in form होता है uncountable जो noun होता है यह हमेशा singular in form होता है इसकी कोई भी plural form नहीं बनती है इतना clear हो गया? So, यहाँ पर यही point है कि जैसे ही आप अच्छे देखेंगे singular uncountable को तो आप वो भी singular ही use करेंगे आप वो भी singular ही use करेंगे आप यहाँ पर आप जाने एक point को समझ लेना यह sv का मतलब है singular verb से और tv का मतलब है plural verb से tv का मतलब है plural verb से और sv का मतलब है singular verb sve का मतलब है singular verb इतना clear हो गया? तो यानि कि यहां पर आप अच्छे ध्यान लखेंगे जैसा नाउन वैसी ही वर्ब यह singular तो वर्ब भी singular, यह plural तो वर्ब भी plural और यह singular तो वर्ब भी singular जैसा यह नाउन होगा वैसे ही आप इस वर्ब को यूज़ करेंगे वैसे ही आप इस वर्फ को यूज करेंगे, बोलो इतना क्लियर हो गया, जैसा नाउन वैसी वर्फ, जैसा नाउन वैसी वर्फ, बोलो इतना क्लियर है सबी को, doubt है यहां तर किसी को, समझ आ गया point अच्छे से, ठीक है, तो हम हमेशा नाउन के according वर्फ को decide करते हैं, हमेशा ना कि there are, अब are या is, जब मैं बोलूँगी, मानी trees, अगर मैं यहां वे बचो, बात करते हूं, 3 में S लगा हुआ देखें, तो यानि कि S किसको बता रहा है, plural को, कितने पेड़े हम गिन सकते हैं, तो it is a case of plural countable noun, गिन सकते हैं, एक, दो, तीन की फार्म में गिन सकते हैं, तो plural countable noun हो गया, तो हम यहां पर S का use करेंगे, या पिर R का use करेंगे, तो S कैसी वो वे, singular, S कैसी वो वे, singular, हमें noun कैसा दे रखा है, plural, हमें noun कैसा दे रखा है, plural, तो हम कभी भी is का use नहीं करेंगे, हमें noun के according, plural वो का use करना है, तो हम क्या लिखेंगे, R, हम इस का use नहीं करेंगे, अगर यहां पर दिया होता, कि here, अब is लिखेंगे या आर लिखेंगे, जब बात करेंगे, your breakfast की, जब बात करेंगे, your breakfast की, is या फिर R, तो अब आपको again एक चीज ज़्यान रखती है, कि मैं breakfast की बात करूँ, क्या हम उसको गिन सकते हैं, नहीं, कैसा case है, singular, कैसा case है, singular, या tea लिखा होता, या coffee लिखा होता, तो कैसा case होता है, uncountable, गिने नहीं जा सकते, तो जो चीज़ें गिने नहीं जा सकते, वो uncountable और uncountable हम होंगे, singular inform, कैसे use होंगे हमेशा, बचो, singular inform, तो उसमें हम r लिखेंगे या is, तो हम जानते हैं, कि जो is है, वो कैसी वह है, बचो, singular, और जो r है, वो कैसी वह है, plural, तो वहाँ पर हमें singular वह लिखनी है, हम is का use करेंगे, r का use नहीं करेंगे, इतना clear होगे आप सभी को, चले here are four hurdles to jump, तो अब आपने यहाँ पर क्या देखा, बचो, point, कि हमने four देखा, four कैसा case है, countable वाला न, four countable है, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, बचो, r, क्या लिखेंगे, r, start कहां सी है, there, but हम there के according, यहाँ पर work को decide नहीं करेंगे, हम यहाँ पर four hurdles के, मतब सार रुकावटे थी, उसको jump करने में आई, है न, तो यहाँ पर हमें four hurdles के according check करना है, हम there के according work को decide नहीं करें, तो r, जो है, वो कैसी वोब है, plural, अब नीचे वाला sentence भी there से ही start है, न, क्यों बचो, there से ही start है या नहीं है, है, बट हम यहाँ पर तो easily करेंगे, यह कैसी वोब है, singular, अब ऐसा क क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर hurdle कितनी है, एक रुकावट कितनी आई है, एक रुकावट आई है, यहाँ सार रुकावटे आई है, तो यानि की point क्या आता है, कि जैसे ही आपने plural देखा, तो plural वोब आएगी, singular देखोगे, तो singular वोब का यूज करोगे, बोलो इतना clear हो नाउन बनाएगा, फ्लोरल बनाएगा, तो यहाँ पर फ्लोरल नाउन के case पर हम किस तरह की वोब को यूज करेंगे, फ्लोरल वोब को, किस वोब को यूज करेंगे, फ्लोरल वोब को, से नीचे, there is a problem with the balance sheet, कही न कहीं प्रॉब्लम है, बालंस शीट के साथ, तो यहाँ पर दियर से sentence start है, यहाँ पर sentence किसका start है बतो दियर से, बट यहाँ पर हम जो work is है, हम work is क्यों लिख रहे हैं, singular work को क्यों लिख रहे हैं, तो again same point है, क्योंकि यहाँ पर हमें a problem दे रखा है, problem कितनी है, एक, मैंने आपको बताया था, कि article a और an का मतलब होता है, जिन student ने last classes नही लिए है golden rules की, वो सभी classes जरूर ले ले, अगर आप बच्चे target कर रहे हो, 2024 SS exams को, तो आप बच्चे हर class को ले, कोई भी class miss ना करे, और आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, a problem का मतलब एक problem से है, a problem का मतलब एक कही न कही परिशानी से है, परिशानी कितनी है, एक परिशानी ह लिए, here are the papers you requested, यह रहे papers जो आपने क्या की थी, request की थी, आपने प्रातना की थी जिनके लिए, तो a point क्या रहा है बचो यहाँ पर, paper में क्या लग रहा है, paper में क्या लग रहा है, s लग रहा है, तो जैसे ही आप s को देखेंगे, तो it means एक से जाधा की बात कर रहे है, और कुछ previous questions भी करेंगे इस rule से related, तागे आपको एक idea लग जाए कि मैं जो आपको golden rule करा रही हूं, क्यों करा रही हूं, किस तरह से exams में आपके पूछे जाने वाले हैं, तो आपको previous questions करने से एक benefit यह हो जाता है, कि आपको idea लग जाता है कि यह golden rule हमारे exam में इस तरह से पूछा जाएगा, जैसे exam का ही question है, 2022 का CHSL का, there is money ways to make a stranger feel welcome in the community, बहुत सारे तरीके होते हैं, कि आपको अजीब सा महसूस हो, अजनमी सा महसूस हो, community में welcome करते हुए हैं, तो आपको यहाँ पर ध्यान रखता है कि there is money ways में कोई mistake है या नहीं, तो again आप अच्छे ध्यान रखेंगे, money के साथ बेज़े रखता है, हम जानते हैं कि money का मतलब होता है बहुत सारे, तो बहुत सारे के साथ तो noun countable आएगा, बट कैसा countable आएगा, plural countable, है न, क्योंकि यह मैं आपको golden rule भी करा चुकि हूँ, कि money के साथ हमेशा money का मतलब होता है, बहुत सारे, है न, money का मतलब होता है, तो noun तो हमेशा plural countable आएगा तो यहाँ पर point क्या आता है बच्चों कि there के साथ क्या ये is correct है there के साथ क्या ये is correct है तो अब आपको ध्यान रखता है there के साथ जो is वोव है ये कैसी वोव दे रखे ये singular और हम जानते हैं कि जहाँ पर भी ways लिखा हुआ है noun plural दे रखा है plural noun दे रखा है तो हम वहाँ पर singular रख का use नहीं करें हमें वो कैसी चाहिए बच्चों plural हमें वो कैसी चाहिए बच्चों plural तो same tense में जहाँ is का use singular के लिए किया जाता है same tense के अंदर are का use plural case के लिए किया जाता है यानि कि जहां हम is को singular के लिए use करते हैं, वहाँ पर हम are को plural के लिए use करते हैं, इतना clear हो गया, तो हम there is money ways नहीं, यहाँ पर there are money ways का use करेंगे, और उसी के basis पे हमारा answer option second हो जाएगा, there are money ways is the correction, इतना clear है सभी को, चलेगा, next आते हैं, when there were a strong wind, अब बात हो रही है, यहाँ पर एक strong wind की बात हो रही है, अब देखो point के आ रहा है कि there के साथ क्या यह work correct है, तो again अब यह decide करेगा आपका strong wind, यानि कि हम singular की बात कर रहे हैं, a strong wind की बात करें, एक singular case की बात कर रहे हैं, अब हम जानते हैं कि जो work होती है, वो कैसी work होती है, बच कैसा दे रखा, strong wind, singular दे रखा है, तो हमें same case के अंदर हमें क्या लिखना पड़ेगा, was, चुकि same tense के अंदर singular के साथ हम was का यूज करते हैं, जहां हम plural के साथ work का यूज करते हैं, वहां हम singular के साथ was का यूज करते हैं, तो यहाँ पर point की आएगा बचों, कि हम when there work की जगे क was, इतना clear हो गया, यह question आपके CGL में सा 2020 का है, हमें यहाँ पर work की जगे क्या लिखना है, was, और उसी के basis पे answer option क्या हो जाएगा, was, तो हमने यहाँ पर there के basis पे नहीं, a strong wind के basis पे answer को decide किया, इतना clear है सभी को, चलेगा, देखो बचों, आपको regular classes ले पे रहना है, अगर आप अपचे regular मेरे साथ, इसे से गुलेट पे जुड़े रहे हैं, क्यूंकि मैं आपको daily basis पे golden rule और एक अच्छे से notes बनाए, proper तरीके से notes बनाए, हर golden rule को notes में लिखते चले, क्यूंकि यह वो golden rules हैं, जो आपकी exams में पूछे जाने वाले हैं, तो आपको हर एक note करना है, हर एक rule क अपनी notebook में note करते हुए चलना है, जिस तरह से मैं examples plus previous questions करा रहे हूं, वो सब आपको notebook के अंदर note करना है, बाकी बहुत सारे ऐसे बच्ची हैं, जिनके messages आते रहते हैं, batch के लिए, तो मैं आप बच्चों को बता दू, आपको batch मिलेगा, foundation batch, लेकिन उसके लिए आपको play store पे जिसके अंदर आपको grammar, vocabulary and ready, तीनों चीज़े आपको एक साथ मिलेंगी उस batch के अंदर, और बाकी जो classes है, जैसे आपकी live classes चलती है, सुभा दस बजे vocab का show चलता है, जिसके अंदर आपको जो भी latest exams है, उन सभी के vocab के words को कराया जाता है, इसके अलावाद 3.15 पर ही class चलती है for MTS, उसको ले, बागे जिन student का CPO pre-qualify हो चुका है, mains की तैयारी कर रहे है, वो मेरे साथ जुड़े, क्योंकि mains के अंदर तो English ही है, CPO mains की मैं बात करूँ, तो वो सभी बची में साथ जुड़े, CPO mains के लिए SSC bullet पे, तो बहुत जल्द आपकी classes start हो जाएंगी SSC bullet पे, ब 2000 पे जो अभी latest exam के paper हैं, उनी को ही discuss कर रहे हूं, तो आप उन classes को जरूर लेते रहें, बाकी classes अच्छी लगती है, तो आप ज़रूर like को share कर दिया करो, ठीक है, मेरी तरफ से लेको हमेशा कोशिश रहती है, आप अच्चों को की best से best दिया जाए, और वो सारी चीज़े सीखे चीजों को जो सीखना चाता है, और वो exam को crack करें, तो आपको बाकी जो doubts आते हैं, जो बचे नहीं purchase कर सकते, कोई भी online course purchase नहीं कर सकता, उनको बिलकुल भी worried होने की जरूरत नहीं है, बिलकुल भी चिंतत होने की जरूरत नहीं है, आप classes लेते रहो, मैं आपको इस ची कि आप नहीं खरीद पारे हो course, किसी भी platform का course नहीं खरीद पारे हो, तो आपको जरूरत भी नहीं है, आप golden rule करो, बाकी मैं आपको close test खराई रही हूं, मेरी तरब से पूरा effort मैं लगा रही हूं, कि आपको हर वो चीज मिल सके, ऐसे सी बुलट पे, तो आपके exam को crack कराए, ठीके, और एक अच्छे score के साथ, और आप भी rank ला सकते हैं, आप भी वही बच्चे हैं, जो rank लेकर आते हैं, आप में से ही वो बच्चे निगल कर आते हैं, तो उसके लिए आपको regular classes ले लिए, close test आपको regular मिलता रहेगा, दो चीजे हमें सबसे ज़ादा परिशान करते हैं एक vocab और एक close test, उन दोनों का solution मैंने आपको दे दिया, सुबा 10 बचे, vocab वाली class, close test, recorded class, मैं इसलिए दे रहे हूँ, क्योंकि इसमें आपको सीखना है, मैं live class, close test की तब लोंगी, जब आप अच्छे सा सीख लोगे, फिर live में start कर देंगे उसके लिए, ठीके, बाकी classes अच तक चैनल को subscribe नहीं किया है, तो आप बचे जरूर subscribe कर ले, ताकि आपको हर class का notification मिल सके, और कोई भी class आपकी miss नहीं हो, ठीके, तो thank you again, बचो, thank you for the session, बाकी करते हैं, next class.